눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의 포커스.
हेलो दोस्तों, welcome back to my another blog. Mamta ki duniya में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। दोस्तों ये है छः अप्रैल का ब्लॉग वीडियो, जो कि छः अप्रैल को मेरा बर्थडे भी था और हम गए थे कहीं बाहर घूमने के लिए। तो आप लोग भी ब्लॉग पर पूरा बने रहिए, एंड तक बने रहिए, जब आपको पता चलेगा। और यहाँ पे देखिए हमारा बाबू खेल रहा है, बदमाशी भी कर रहा था गाड़ी में, काफ़ी ज़्यादा बदमाशी कर रहा था। और मैं बोल रही हूँ तो हंस रहा था, ऐसे शर्मा भी रहा था। तो यहाँ पे कुछ रास्ता का नज़ारा है हमारे यहाँ का। और दोस्तों मैं कहाँ पे गई थी, क्या करने गई थी, आप लोग वीडियो पे बने रहिए तो आपको सब कुछ पता चलेगा कि मैं कहाँ पे घूमने के लिए गई थी। और ये कुछ रास्ता का व्यू है हरा भरा, जहाँ पर मुझे अच्छा लगा वहाँ का शूट किया है मैंने। और आप लोगों को पता है कि हमारे यहाँ पे तो हरियाली काफ़ी ज़्यादा कम रहती है, लेकिन कहीं-कहीं एरिया में जहाँ पे पानी की ज़्यादा व्यवस्था होती है तो वहाँ पे अच्छी हरियाली रहती है। तो यहाँ पे पानी वगैरह था तो हरियाली भी अच्छी थी। तो दोस्तों हमें जहाँ पे जाना था तो फाइनली वहाँ पे पहुँच चुके हैं। और पहुँचने के बाद में हम क्या करने गए थे, कहाँ पे गए थे, तो दोस्तों मैं आप लोगों को सब कुछ बताऊंगी। हम गए थे शॉपिंग करने के लिए, घूमना भी हो गया, शॉपिंग भी हो गया। और मॉल पे गए थे, डिमांड मॉल, मतलब काफ़ी पुराना मॉल है और काफ़ी अच्छा मॉल है। तो वहाँ पे हम गए थे शॉपिंग करने के लिए। तो हमने बहुत सारी भर भर के शॉपिंग किया। यहाँ पे बहुत सारे काम वगैरह चल रहे थे, रास्ता का ही व्यू है, चल रहे थे। और आप लोग मेरे ब्लॉग वीडियो पे बने रहिए, बहुत अच्छे अच्छे अभी ब्लॉग आने वाले हैं। और थोड़ी टाइम लगेगा दोस्तों, नौ दस तारीख का फंक्शन है, अभी कोई आया भी नहीं है, सिर्फ पहले मैं ही आ गई हूँ यहाँ पर। तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे अच्छे ब्लॉग आएंगे। और यहाँ पे दोस्तों ये पता नहीं कैसे ब्लर हो गया, ये बहुत अच्छा, अ, सागर था, मतलब कोई झील टाइप में थी और उसके अगल-बगल का व्यू था। मैं शूट किया चा-, गाड़ी चलते में, लेकिन ये, अ, ब्लर हो गया, मुझे खुद पता नहीं चला कैसे ब्लर हुआ, क्या हुआ। और बहुत अच्छा व्यू था यहाँ का, एकदम मतलब पानी पानी, पूरे में पानी ही था और हरियाली, पानी के वो अंदर सिंगाड़ा वगैरह बोए हुए थे, तो काफ़ी अच्छा नज़ारा था। लेकिन ब्लर होने के वजह से ऐसा दिख रहा है।
तो यहाँ पे हम पहुँच चुके हैं उसी जगह पे। अभी काफ़ी दूर मतलब जाना है। अभी तो ये बाहर रास्ता का है। और फाइनली डी मार्ट मॉल पे हम पहुँच चुके हैं। तो ये कुछ बाहर का एंट्री है और यहाँ पे ट्रॉली और रखी हुई थी कि जिसको भी शॉपिंग करना हो तो वो लेके जाए और कर ले। और यहाँ पे ये जो सेक्शन लगा हुआ था, ये खाना वगैरह का मतलब आइटम थे। गृहस्थी वाले सारे आइटम थे और कुछ लेडीज़ों के भी आइटम लगे हुए थे। तो इनमें सब में दोस्तों बहुत डिस्काउंट था। एक तरीके जैसे एक लो तो एक के साथ में एक फ्री था। अगर आप एक लेना चाहते हो तो उसमें आपको एक का ही पैसा लगेगा और मतलब आधा पैसा लगेगा। जैसे सौ रुपये की चीज़ है, सौ में दो हैं तो अगर आपको एक लेना है तो पचास रुपये दे दो। तो बहुत सस्ता लगा भाभी और भैया और एक हमारे भैया और हैं ड्राइवर तो वो सब लोग मिल के हम गए थे। ये नीचे वाला सेक्शन हमारा हो गया था कंप्लीट, शॉपिंग वगैरह कर लिया था। अब हम गए थे ऊपर बच्चों के शॉपिंग करने के लिए कुछ, तो यहाँ दूसरे वाले में आ गए हैं। यहाँ पे भी बहुत सारे वैरायटी लगी थी, यहाँ पे भी उसी प्रकार का सेल था और सच में दोस्तों बहुत अच्छा लगा। कम प्राइस में इतने अच्छे अच्छे कपड़े थे, इतने अच्छे अच्छे, मैं क्या बताऊँ, लग रहा था कि आ, मतलब ये ले लो वो ले लो। काफ़ी सारी चीज़ें मैंने लिया। इसका वीडियो तो घर जाके ही बनाऊँगी, जब मैंने घर जाऊँगी वहाँ से मैं क्या क्या लेके आई तो वो सब बताऊँगी। और ये जूती इतनी प्यारी लगी मुझे, इतनी प्यारी, लेकिन अब बस लेने के लिए किसके लिए लेती, सबके लिए छोटा साइज़ था। मैंने फिर देख के मुझे तो बहुत पसंद आई, लेकिन लिया कुछ भी नहीं इसमें से, क्योंकि इतना ज़्यादा छोटा साइज़ था, फिर क्या करते, वेस्ट ही जाती, कोई मतलब तो था नहीं। और यहाँ पे फूलों वगैरह का कुछ सेक्शन था, यहाँ पे बहुत सारे अनेक अनेक प्रकार के डेकोरेशन करने वाले फूल वगैरह भी थे और इनमें भी अच्छा खासा डिस्काउंट था और बहुत अच्छा मुझे तो लगा सच में। यहाँ पे बच्चों के बैग वगैरह और बड़ों के बच्चों के बैगों का सेक्शन इतना ज़्यादा नहीं था, कम था। और मुझे बैग भी लेना था गुड़ियों के लिए, तो फिर मैंने नहीं लिया। और यहाँ पे टिप्पन वगैरह रखे थे, टिप्पन तो मैंने लिया क्योंकि मुझे काफ़ी अच्छा, इसकी क्वालिटी बहुत बेहतरीन लगी, तो मैंने एक टिप्पन लिया और बोतल वगैरह लिया, काफ़ी सारी बोतल वगैरह लिए, काफ़ी कपड़े वगैरह लिया। तो यहाँ पे बोतल में क्या हुआ दोस्तों, मैंने बोतल लिया, उसमें से वो स्टिकर नहीं लगे हुए थे, तो उन्होंने उनका स्के स्कैनर नहीं हुआ तो उन्होंने कैंसिल कर दिया। बोले इनमें स्टिकर नहीं है तो हम स्कैनर नहीं कर सकते हैं। तो कैंसिल कर दिया। मुझे जो पसंद आई थी वो वाली बोतल मेरी कैंसिल हो गई जब हम गए वहाँ बिलिंग कराने के लिए। तो फिर मैं आल एंड पे आ गए थे तो फिर मैं वापस नहीं गई कि दूसरा जाके बोतल लूँ। और यहाँ पे मैंने तेल में तड़क मतलब कोई चीज़ में तड़का देने के लिए भी लिया, चम्मच वगैरह लिया इस सेक्शन में। काफ़ी सारे सामान घर गृहस्थी के लिए, कुछ पहनने ओढ़ने के लिए ये सब लिया, खाने वगैरह के लिए नहीं लिया, खाने के लिए तो ऑलरेडी आ जाते हैं और वहीं से हमारा किराना जो बंधा हुआ है तो ये सब यूज करने वाली मैंने सारी चीज़ें लिया। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे ट्रॉली वगैरह का सेक्शन था काफ़ी, और महँगी यहाँ पे ट्रॉली का रेट तो काफ़ी ज़्यादा मुझे लगा। मैं सोचा था कि एक छोटी सी ट्रॉली ले लूँगी, फिर नहीं लिया क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा रेट था इसलिए नहीं लिया। और ये सब शॉपिंग करने के बाद में बेडशीट वगैरह मतलब हर चीज़ थी। मॉल है तो हर वैरायटी, आपको तो पता है मॉल में तो हर चीज़ मिल जाती है। और उसके बाद में दोस्तों हम बाहर निकल आए थे फाइनली, और हम गए थे दोस्तों, ख़ास तौर से हम गए थे जो अभी उनकी शादी हुई थी ना, मुकेश अंबानी के बेटे की शादी हुई है अभी जो राधिका के साथ में, तो ये भैया वहाँ पर चाट बनाने गए थे। तो इनका इतना ज़्यादा चाट famous है। देखिए मुकेश अंबानी के बेटा और उनके मुकेश अंबानी जी खुद यहाँ पे खड़े हैं और यही चाट वाले भैया हैं, उनके यहाँ गए थे ये स्पेशल चाट बनाने के लिए। तो आप समझ सकते हो कि जो मुकेश अंबानी जैसे लोग इनको बुलाते हैं चाट बनाने के लिए तो कितना अच्छा इनका हाथ का चाट नहीं होगा। तो ख़ास तौर से दोस्तों हम इनके चाट का ही खाने गए थे। और ये मेन सिटी में है, ये दोपहर का वक्त था तो इतनी ज़्यादा भीड़ नहीं थी। और शाम के तो बोले इतनी भीड़ पड़ती है कि इनको एक मिनट के लिए टाइम नहीं मिलता है। यहाँ पे 200 लोगों की लाइन लगी रहती है। यहाँ पे ये चाट बना रहे थे और सच में दोस्तों मैंने चाट खाया, इतना टेस्टी इतना टेस्टी बता नहीं सकते। पानी पतासी भी खाया तो इनकी पानी पतासी भी बहुत टेस्टी थी, लेकिन इनकी एक प्लेट एक सौ बीस रुपये की थी। दोस्तों ये वाली प्लेट एक सौ बीस रुपये की थी और हमने खाया, एंजॉय किया। और आगे का वीडियो आगे आएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। Radhe Radhe, take care, miss you all.